अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। देखो अपॉन में चाहे अंडर रूट हो या फिर अंडर रूट ना हो, अगर है या नहीं है, लेकिन उसमें अगर टर्म x का है तो इस x के टर्म को हमें हटाना है। इसको हटाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इसको a plus B का होल स्क्वायर या a minus B का होल स्क्वायर के फॉर्म में लिख के, यानी इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को परफेक्ट स्क्वायर बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, देखो यहाँ पे हम लोग पहले माइनस वन माइनस कॉमन ले लेंगे, तो ये हो जाएगा x square plus six x minus seven. अब देखो under root minus x square, ये प्लस का सिक्स एक्स है, और हमारा जो फार्मूला होता है वो होता है a square plus b square plus two a b. तो इसको हम टू ए बी की फॉर्म में अगर लिखें तो यह आ जाएगा टू, और इसमें एक्स जो हो गया वो ए और बी जो है वो थ्री। अब ये थ्री जो है ना, ये हमारा बी की तरह है, तो बी स्क्वायर यानी थ्री स्क्वायर, जब थ्री स्क्वायर ऐड करेंगे तो थ्री स्क्वायर को सेपरेट भी कर देंगे, और ये जो दे रखा है माइनस सेवन इसको एज it is लिख देंगे। ये हमारा क्या आ जाएगा one upon under root, minus को ऐसे ही लिखा रहने दो, a square plus b square plus two a b, तो ये आ जाएगा एक्स प्लस बी का होल स्क्वायर, और ये आ जाएगा देखो थ्री थ्री जा नाइन, नाइन में सेवन ऐड करेंगे तो ये सिक्सटीन, और सिक्सटीन को अभी सिक्सटीन ही लिख लेते हैं। अब यहाँ पे जो माइनस है ये पूरे के बाहर में है तो अंदर ले जाएंगे, तो सिक्सटीन जो माइनस का दे रखा है ये प्लस का हो जाएगा, सिक्सटीन को लिख सकते हैं four square minus x plus three का होल स्क्वायर, तो ये हमारा कुछ इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। अब चूंकि हमें इंटीग्रेशन लेके चल रहे हैं, इंटीग्रेशन इसका करना है, इसका करना है, इसका करना है, इसका इंटीग्रेशन, इसका इंटीग्रेशन, तो यहाँ पे जो हम चीज़ यूज़ करेंगे वो क्या है, integration of under root a square minus x square, और इसका जो इंटीग्रेशन होता है वो होता है हमारा sine inverse x upon a plus constant c, ठीक है। तो इसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, sine inverse x plus three upon a यानी कि फोर प्लस कांस्टेंट सी, ये हमारा आंसर हो जाएगा।